Hare Krishna. So Womens Day special के ओकेजन पे Reviving Values आप सबके लिए लेकर के आ रहा है ये special video. So topic is going to be little sensitive क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम कुछ दुख भरे स्टैटिस्टिक्स भी शेयर करने वाले हैं, just so that we become more aware, just so that we become more conscious in taking care of the most important section of our society, the delicate section of our society, and that's the woman. इस वीडियो की रिसर्च करते हुए हमारे वॉलंटियर्स को बहुत अधिक दुख हुआ क्योंकि जिस तरह के फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आए वो बहुत ही दुख भरे थे। पर ये हम इसलिए चर्चा करेंगे so that we should become conscious about them and we should work regarding them. दुनिया में देखा जाए ना तो एक चीज रुकने का मानो नाम ही नहीं लेती, और वो है स्त्रियों के प्रति होने वाले अत्याचार और उनके प्रति होने वाले अपराध। हम चाहे कितनी भी निगरानी रख लें, कितने भी कठोर से कठोर दंड बना लें, लेकिन ये अत्याचार या अपराध रुकते नहीं हैं, क्योंकि सिर्फ कठोर नियम बनाने ये अपने आप में सफिशिएंट नहीं है। WHO के अनुसार globally 30% ladies, that means out of 3, one lady has experienced sexual physical abuse, either from one's legitimate partner or one's illegitimate partner. But किसी न किसी प्रकार का फिजिकल अब्यूज, सेक्सुअल अब्यूज उसने कहीं ना कहीं सहा है। सिर्फ भारत की बात की जाए तो भारत के अंदर पिछले दशक में four lakh five thousand three hundred sixty one rapes हुए, जिसमें 2019 अकेले के अंदर ही 32,033 रेप्स अकेले 2019 में ही हो गए। इन्हें में देखा जाए तो 88 रेप्स होते हैं हर रोज। ये, ये हम क्या कर क्या रहे हैं, हम कहां जा रहे हैं, थोड़ा हमें सोचना चाहिए। सो, अगर हम स्टैटिस्टिक्स की बात करें against the child abuse, the physical abuse, the sexual abuse which is being done towards children, तो WHO के अनुसार हर 4 में से एक लड़की के साथ फिजिकल अब्यूज हुआ है, सेक्सुअल अब्यूज हुआ है, और 13 में से एक लड़के के साथ भी इसी प्रकार से फिजिकल और सेक्सुअल अब्यूज हुआ है। As per United Nations Children's Fund, इसके अनुसार पूरी दुनिया में 18 साल से कम उम्र के बच्चों में 120 मिलियन ऐसे बच्चे हुए जिनके साथ इस प्रकार का बुरा सलूक किया गया। It was a kind of physical और sexual abuse being done to them. As per National Record Crime Bureau, just in the year 2019, 34,449 such cases were recorded. So as per National Crimes Record Bureau यानी NCRB के अनुसार इन द ईयर 2019 जितने भी ऐसे केसेस थे इनमें से 94% वो लोग थे जो कि बच्चे की जान पहचान के थे, यानी कि उसके घर वाले थे, उसके रिश्तेदार थे या उसका पड़ोसी था जिसने कि दुष्कृत्य किया उस बच्चे के साथ। इस प्रकार से डेटा बताने को तो बहुत सारा डेटा है, जिस डेटा को जितना बताया जाए, जितना सुना जाए, उतना ही हमें दुख होगा वास्तव में। तो भला इन सारे क्राइम्स की शुरुआत होती है तो भला कहां से होती है? इसकी शुरुआत होती है from the culture of disrespect. Yes, मीडिया से हमको रेगुलरली एजुकेट किया जाता है, ये ट्यूशन दी जाती है हमें that how to see the opposite gender with disrespectful attitude. इसका नंबर वन एग्जांपल है मूवीज। मूवीज के अंदर जितने भी आइटम सॉन्ग्स होते हैं जिसमें कि हीरोइन है, उसने चीथड़े जैसे कपड़े पहने हुए हैं, अपना क्लीवेज दिखा रही है और चमड़े को दिखा रही है और डांस कर रही है, उसका और कोई रोल नहीं है, उसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। It is just that she is a show piece in the movie, ताकि लोग आएंगे तो कम से कम आइटम सॉन्ग देखने के लिए आ जाएंगे। And then they would see that heroine जो कि इस प्रकार के अश्लील कपड़े पहन करके डांस कर रही है।
ఊ అంటావా అమ్మావా ఊ అంటావా అమ్మావా.
देश संकट में है।
तो उसके बाद अब ये जो संस्कार व्यक्ति लेकर के जाएगा मूवीज में, अब बाहर जाके भला वो क्या करेगा? स्त्री की रिस्पेक्ट करने वाला है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इवन क्रिकेट के अंदर भी चीयर लीडर्स होती हैं जो कि आधे पौने कपड़े पहन करके डांस कर रही होती हैं and they are cheering the batsman. ये चीयरिंग कम होगी बल्कि डिस्ट्रैक्शन ज्यादा होगी, because one can get distracted. And is this a way that we should project woman, that woman is just an object? बाबा, चाहे मूवीज हो या क्रिकेट हो, well woman is just an object, she is such a nice show piece, you know. तो इस प्रकार से जब हम वुमन को प्रोजेक्ट करते हैं, then somewhere we are systematically educating everyone that yes, we should see woman just as an object, which is an insult of womanhood indeed. Media के द्वारा रॉन्ग कंपैरिजन किए जाते हैं, जहां पर दिखाया जाता है देखो ये स्त्री है, घर में काम करती है, बच्चों को संस्कार देती है, ओ सच अ बहन जी, you know, सच अ बहन जी, ओ ओ she, oh she so low class, oh illiterate, you know. So इस प्रकार से गृहिणी है जो घर में रहती है, घर का काम काज संभालती है, बच्चों को अच्छा संस्कार देती है, well that's such a fourth class profile. तो जब तक वो बाहर काम नहीं करेगी बेकार है। अब ऐसा नहीं कि स्त्रियों के अंदर क्षमता नहीं है, भगवान ने उनको बहुत क्षमता दी है। वो चाहे प्रोफेशनली अगर कुछ करना चाहेंगी तो बहुत ही अच्छा करेंगी, और घर पे कुछ करना चाहेंगे तो घर पर भी वो बहुत ही अच्छा योगदान देती हैं, घर को सजाने में, संवारने में, वैल्यूज देने में, बच्चों को अच्छे संस्कार देने में। So no doubt she is very versatile, the supreme lord has made woman very versatile. लेकिन होता क्या है कि ना, एक जो पर्टिकुलर प्रोफाइल है उसको हम डिमीन करते हैं, आह दिस इज बहन जी काइंड ऑफ कल्चर, और वो कॉर्पोरेट में काम कर रही है, हाँ ये है आज की स्त्री पिंजरे से बाहर निकल आई है ये। अच्छा, कौन लोग हैं जो कि इस प्रकार के स्लोगन्स लेकर के आते हैं दैट अब स्त्री पिंजरे में नहीं रही, आज वो आजाद है। वेल, ये वही लोग हैं जो कि स्त्री को हंट करना चाहते हैं। उनको पता है जब तक कि घर में रहेगी प्रोटेक्टेड रहेगी, या तो पिता के द्वारा या पति के द्वारा, भाई के द्वारा, पुत्र के द्वारा, क्या किया जाए रे, कुछ ऐसा नैरेटिव क्रिएट करते हैं, अरे कब तक स्त्री है जो पिंजरे में रहेगी, अरे बाहर आ, फिर देखते रहा हम क्या शोषण करते हैं। वेल, जी हाँ, स्त्री पिंजरे से बाहर आ गई है और अब हमारी बारी है।
And then women get exploited in the hands of such people. Those are talking about woman liberation. ये woman liberation ये बहुत ही अजीब-गरीब कॉन्सेप्ट है। Woman liberation, नो डाउट जहां पर स्त्रियों के साथ गलत होता है, we do pray कि स्त्रियों की रक्षा हो, और कहीं ना कहीं पुरुषों को ये जिम्मेदारी लेकर के आनी चाहिए that they should respect women. ऐसा नहीं स्त्रियों के लिए ये सब कुछ ना, ना, नो डाउट स्त्रियों को भी ध्यान रखना चाहिए, we should protect them. At the same time men should be given the best of the training that we should not see women as an object. वो भोग की वस्तु नहीं है, वो भी हमारे ऐसे इंसान है और इस तरह से उसको एक पवित्र इज्जतदार जीवन जीने का पूरा पूरा अधिकार है। साथ ही ऐसे रॉन्ग मॉडर्न ट्रेंड्स भी हैं जिनको हाईलाइट किया जाता है, जैसे for example having girlfriend boyfriend thing और live in, let's live together, have fun and then you move on, I also move on. रिश्तों का ऐसा अपमान, वेल, तो इसलिए लिव इन वाला जो कल्चर है बेसिकली तो पशु वाला कल्चर है। मैं इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा बिकॉज ऑलरेडी इसमें हमने एजुकेट किया हुआ ऑन यूट्यूब। बट यस, इस तरह के wrong social trends, modern trends जो हैं, कहीं ना कहीं अपमान है। और सफर भी इसमें कौन करती है? बेचारी स्त्री ही करती है। लड़का तो आगे बढ़ जाता है, लफंटर वो तो आगे बढ़ जाता है, दुख कौन पाती है? अल्टीमेटली लड़की ही पाती है। एक और जो बहुत बड़ा कारण है स्त्री के प्रति अपमान का, वो है free mixing in our educational system. Yes, जितने हमारे ऐसे एरियाज हैं जहां पर शिक्षा दी जाती है, वहां पर स्त्री और पुरुष यानी लड़का और लड़की को साथ पढ़ने के लिए दिया जाता है कि ओके दोनों को जी समान अधिकार है पढ़ाई प्राप्त करने का, तो इसे दोनों को साथ ही पढ़ा दो। अब साथ पढ़ाई जब करनी होती है ना तो वहां दिक्कत जाती जाती है, क्योंकि जहां लड़का लड़की होते हैं वहां पर अफेयर हो जाते हैं, चाहे कोचिंग हो या स्कूल हो, लड़का लड़की जो है आपस में दोस्ती, देखिए लड़का लड़की के अंदर दोस्ती कभी नहीं होती है, एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है ये। लड़का और लड़की में दोस्ती नहीं होती, लड़का और लड़की के बीच में वो अट्रैक्शन जो होता है सेक्सुअल वाला वो ही होता है। यस, मुझको याद है व्हेन आई वाज स्टडिंग, अब ये बात है 11th standard, that means when I was maybe in 1996 या 1998 समवेयर अराउंड दैट, उसकी बात है ये। There was one girl, she became pregnant. She was in 11th standard, she was impregnated by a boy. क्यों? साथ पढ़ाई कर रहे थे, पढ़ाई करते करते they were aroused and then they did it. और ये तब की बात है, तब तो मीडिया नहीं था, आज तो मीडिया ने दिमाग इतना खराब कर दिया। So today statistics are oof, they are bewilderingly shocking. पर ऐसा क्यों हो रहा है? Reason being we make them study together. इनको भी बेहतरीन शिक्षा मिले, लड़कों को भी बेहतरीन से बेहतरीन शिक्षा मिले, लड़कियों को भी। But when they are together, well, butter को ना, अगर मक्खन को मैं 20 साल भी रखूंगा ना रेफ्रिजरेटर के अंदर, आग के संपर्क में आके वो पिघलेगा ही पिघलेगा। तो लड़का लड़की के लिए, लड़की लड़के के लिए, दोनों जो एक दूसरे के लिए बटर और आग का काम करते हैं। ये अगर ये बटर है तो ये आग है, और जब ये बटर है तो ये आग है, तो पिघलेंगे ही पिघलेंगे, यानी कि अट्रैक्शन होगा ही होगा। तो इसलिए जो कोएड एजुकेशन है दैट शुड बी चेंज्ड. और इस तरह से लड़कियां जो है वो गर्ल्स स्कूल में पढ़े, बॉयज हैं वो बॉयज स्कूल में पढ़े। अब ये सर ना बड़ा रिग्रेसिव लगेगा सुनने वालों को, तो कैसी पिछड़ी बातें कर रही की जा रही है ना यहाँ पर, कैसी पिछड़ी बातें की जा रही हैं। वेल, पिछड़ी बातें नहीं है, लेट्स सी द रियलिटी. तो दिमाग लगाए हम, let's see the ground reality, what's happening in the schools.
तेरी बन जाना अज तो सजना वे।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
बल्कि we have seen nowadays in some of the schools जहां टीचर्स और प्रिंसिपल्स हमें आके बताते हैं, प्रभु जी कुछ एजुकेट करिए बच्चों को, ये साथ साथ में क्या क्या कर रहे हैं, पढ़ लिख नहीं रहे हैं, बल्कि लोग दारू वारू पी रहे हैं साथ में। This what is happening in many of the schools now. मतलब हमको भी याद है टीचर्स डे के दिन हम लोग जाया करते थे, we would wear very simple clothes, formal clothes, and we would teach. भाई आज तो भाई टीचर्स डे है, लेकिन आज टीचर्स डे में उस टीचर्स डे पार्टी के बाद यहाँ टीचर्स डे पार्टी में क्या क्या होता है, that's that's not to mention, very very shameful. तो इसलिए कोएड एजुकेशन कहीं ना कहीं इसमें भी हमने देखा है दैट वुमन अल्टीमेटली जो गर्ल्स होती हैं, जो लड़कियां होती हैं, जो स्त्री हैं, कष्ट तो उसी को भोगना पड़ता है बेचारी को। ऑब्सीन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है towards the ladies in the movies, उन पे जोक्स क्रैक किए जाते हैं, या फिर दिखाया जाता है no she is modern so she can she can smoke. जैसे कि वेस्ट में when there was one cigarette brand, उन्होंने देखा कि ना हमारा जो सिगरेट है ये पीना सिर्फ only men they do, ladies या लेडीज तो सिगरेट पीती नहीं। इस तरह से 50% population they are not taking our product, क्या किया जाए? And then they hired the beauty goddess of that time from Hollywood, Marilyn Monroe. Marilyn Monroe ने एक बार जब वो स्क्रीन पर आई that she is smoking, in this way she educated, just see you can also smoke, why not? Smoking क्या अच्छी चीज है? ऑफ कोर्स नॉट. पर मैं देखा तो स्मोकिंग तो खैर दूर की बात, अच्छे अच्छे घरों की लड़कियां जो अच्छे परिवारों से हैं और अच्छी एजुकेशन ली उन्होंने, लेकिन आज कहीं ना कहीं पड़ी होती हैं और वो वीड, हेरोइन, ये सब ले रही है। Not just cigarette smoking, cigarette smoking तो बढ़िया है, तो कॉमन सी बात हो गई, तो हम मूवीज में देख लेते हैं हीरोइन है, चाहे वो किसी प्रोजेक्ट पे जाए, कहीं पर कुछ काम करने के लिए जाए, दैट लुक्स सो कूल. ये कूल नहीं है, ये बर्बादी है वास्तव में। तो इसलिए क्या हम एक्सपेक्ट करेंगे हमारे पेरेंट्स या हमारे को नियर एंड डियर वन वो सिगरेट पिए? ऑफ कोर्स नॉट. लेकिन स्त्री को हम पकड़ा देते हैं on the name of being modern, you know modern, we are progressive. ये फाफा फा करने से प्रोग्रेसिव और मॉडर्निटी कैसे आती है, लॉजिकली मैं तो नहीं समझ पाया। जिसको समझ आया मेरे को थोड़ा समझा दे कि भाई इसमें लॉजिक क्या है। How can be lungs hating activity be connected to modernity? Modernity होती है आपके विचारों में, how broad minded you are, how forgiving you are, how accommodating you are. इससे पता लगता है कोई व्यक्ति मॉडर्न कितना है। ये फाफा फा करने से मॉडर्निटी कैसे आती है? Really can't understand, nobody can understand because it is highly illogical. तो इस प्रकार से चाहे सेक्सिस्ट जोक्स हो, चाहे वो वर्क प्लेस हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे वो मूवीज हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो मार्केट प्लेस हो, anywhere and everywhere we see that woman is being disrespected. Advertisements के अंदर हम दिखाते हैं लड़कियां हैं वो निकल रही हैं, समुद्र से निकल रही हैं, उसने पहना हुआ है स्विम सूट, उसके हाथ में है सीमेंट की बोरी, सदियों के लिए।
विश्वास है, इसमें कुछ खास है। जेके सुपर सीमेंट।
थोड़ी मर्यादा रखिए।
लेकिन एड्स में भी उनको आधे पौने कपड़े पहना करके, थोड़े आगे बैठा करके, थोड़े पीछे बैठा करके गाड़ी के पीछे Mahindra Xylo. So in this way it's such an insult of woman. तो इसलिए इसको लेकर हमें जागरूक होना है, because all of these are different avenues are there of insulting women. So इसको लेके कॉन्शियस अगर हम नहीं बनेंगे then we can not really celebrate Womens Day nicely. तो आइए देखते हैं कि शास्त्रों में भला क्या-क्या गुणगान किया गया है स्त्री के बारे में, जो कि है सुभाषित रत्न भंडागर से। So this is verse number 170, न नारी पापयितुम शक्ते न च पत्युर्वशी भवितुम, जिसकी ट्रांसलेशन है a woman can not be made to sin nor can she be dominated by her husband. इस तरह से इसी ग्रंथ से एक और श्लोक आता है which is verse number 344, यत्रानत्र महिलात्मा वसति वस्तु तत्र रम्यते, जिसकी ट्रांसलेशन है where the feminine spirit resides everything becomes pleasant. इस तरह से श्लोक नंबर 108 में आता है न ते शोभन्ते स्त्रियो विना यत्र पूजिते सती, जिसकी ट्रांसलेशन इस प्रकार से है where women are not respected there is no beauty. So ये कुछ कोटेशंस ही, ऐसी बहुत सारी कोटेशंस हैं in the glories of women. तो शास्त्रों में ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जिसमें woman has been portrayed as an exemplary character because she has exemplary extraordinary character. तो ऐसे कौन कौन से एग्जांपल्स हैं, like Gargi Vachaknavi, she is considered as one of the most renowned female philosophers of ancient India. She lived during the Vedic period and is mentioned in Brihad Aranyak Upanishad. So she was a great philosopher. Maitreyi was also a great philosopher और बृहद अरण्यक उपनिषद के अंदर उनका उनके हस्बैंड यज्ञवाल्क्य के साथ संवाद आता है। Lopamudra, she was a poet and a spiritual seeker. Rigveda में इनके बारे में विस्तृत वर्णन आता है। And then we have Ghosha, she lived during the time of Mahabharat, again a very very scholarly personality. Savitri जिनका नाम ऋग्वेद के अंदर आता है, अरुंधति जिनका नाम ऋग्वेद के अंदर आता है, सती अनुसुईया जिनका नाम रामायण में भी आता है, महाभारत में भी आता है, for her loyalty and purity towards her husband Atri Rishi. इसी प्रकार से Arundhati Vashishtha, she is mentioned in Mahabharata and is known for her devotion to her husband as well as the Supreme Lord. And then we have Jaratkaru, इनका नाम भी महाभारत के अंदर आता है, she is known for her devotional wisdom. Sulochana, she is also mentioned in Ramayana for her beauty, intelligence and her devotion. Sita, the very epitome of purity. तो ऐसे एग्जांपल्स तो निश्चित रूप से हैं जिसमें there were ladies and there were leaders and there were spiritual seekers, lot of spiritual wisdom. So even Mandan Mishra और शंकराचार्य जी का जो संवाद हुआ उसमें who was the mediator, who was the one who was appointed कि okay who is really the best, ये डिसाइड भला कौन करेगा, who was that person? Well that was Ubhay Bharti, जो कि मंडन मिश्र जी की पत्नी थी, उनको सेलेक्ट किया गया। तो इसे सिर्फ स्पिरिचुअल नॉलेज प्राप्त करना ही नहीं बल्कि स्पिरिचुअल नॉलेज को जज करने का भी अधिकार स्त्रियों को मिला है हमारे शास्त्रों के अनुसार।
तो धर्मों में देखा जाए ना, पूरी दुनिया में सिर्फ इकलौता सनातन धर्म ही है जो कि स्त्री को अधिकार देता है कि that she can have spiritual discussion, she can give a spiritual discourse, she can give spiritual education. पूरी दुनिया जहां में जितने भी धर्म इत्यादि हैं उनमें होता है बस अब जो बोला है वो सुन लो, उसको स्वीकार करने का है, बस that's it, no discussions, no question at all. जो तुमको बोल दिया गया उसमें किंतु परंतु नहीं करने का, उसको यथारूप स्वीकार करने का है। किंतु परंतु बोला तो तुम नर्क में जाओगे, और कुछ धर्म तो ऐसे भी हैं, अगर किंतु परंतु किया तो तुम्हारा सर ही काट दिया जाएगा, तुम जहन्नुम में जाओगे। इवन रिसेंट हिस्ट्री में ऐसे एग्जाम्पल मिलते हैं, चाहे वो अहिल्याबाई होलकर हो या रानी दुर्गावती हो या फिर रानी लक्ष्मीबाई हो, इन सबने भी एजुकेशन को प्राप्त किया। इसीलिए हमारे भारतीय संस्कृति में सनातन धर्म के अंदर लेडीज को अधिकार हुआ करता था that they can go for spiritual education, why not. तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि स्त्रियों को भी साक्षरता का पूरा पूरा अधिकार था। 1812 की एक रिपोर्ट है जिसमें कि ब्रिटिशर्स ने रिलीज की है रिपोर्ट, उनके अनुसार उस वक्त साक्षरता भारत के अंदर 90% से भी ज्यादा थी। सो 1812 के अंदर हर एक गांव के अंदर स्कूल था, और तब की बात है जब गुरुकुल इत्यादि को ये स्कूल नहीं मानते थे। इवन उन दिनों में भी हर एक गांव के अंदर स्कूल था and there was proper literacy meant for everyone, चाहे बॉय हो या गर्ल हो, लेकिन सभी के लिए शिक्षा पर सबका समान अधिकार था। तो इस Womens day पे the most delicate and very very important section of our society, the woman, we should start learning to respect them. और जितने भी ऐसे सोर्सेज हैं जो कि हमें ये गलत फीड देते हैं हमारे मन के अंदर, that we should see them as an object, we should exploit them, we should beat them, we should do violence to them, physical violence, sexual violence, तो आइए इस Womens day पे हम ये प्रतिज्ञा लें that we should respect women from the core of our hearts. Yes, और जब तक हम स्त्री के प्रति सम्मान का भाव नहीं लेकर के आएंगे, हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। So that means it has to be culture of mutual respect. In fact, entire society should be driven by respect for each other. So we pray to Lord Shri Krishna to bless all the souls who are in the female body, that they may have good physical health as well as very good spiritual health. So one Hare Krishna Mahamantra for the well-being of all the women in this planet, for their all-round well-being. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.